गोसंत बिहार SDM ने NGO के साथ मिलकर बाल मजदूरिक करने वाले 23 बच्चों का रेस्क्यू किया इन सभी बच्चों का नेडिकल चेक अप कराकर चाइल्ड होम केर भेजा जाएगा आप अक्सर अपने आसपास के मार्केट या रेरलाइट पर चोटे-चोटे बच्चों को कोई समान बेजते हुए या कुछ कर्दब दिखा कर पैसे मांगते हुए या फिर भीक मांगते हुए देखा होगा जादा तर बच्चों का इस तरह के काम करने का कारण गरीबी होता है कुछ बच्चों के माता-पिता ही कोई काम नहीं करते और अपने छोटे-छोटे बच्चों से काम करा कर अपने पूरे पड़िवार का पेट पालते हैं भारत में 14 साल से कम उम्र के बच्चों का किसी भी तरह के काम करने पर पर्तिबंद है। अगर किसी बच्चे के माता-पिता का अपना बिजनेस है, तो स्कूल टाइम के बाद वह बच्चा वहाँ बैठ सकता है। कुछ इसी तरह का नजारा आपको सरविनी नगर मार्केट में अकसर देखने को मिलता होगा, जा मेट्रो अस्टेसन से लेकर पूरे मार्केट में छोटे-छोटे बच्चे घूम घूम कर कुछ ना कुछ बेशते नजर आ जाएंगे। आज एक मैसिव लेवल पे चाइल्ड रेस्क्यू ऑपरेशन हमने रन किया था जो चाहल लेवल्स होते हैं उनको रेस्क्यू करने का, सो 23 हमने बच्चो को रेस्क्यू किया है, इनकी एज जो है पास साल से लेके बारा साल तक की इनकी एज है, और बैसिकली ये लोग डिफरेंट तरह की बैगिंग में इन्वाल थे और कुछ लोग थे वो किस तरह का समान बेच रहते या दुखानों में कुछ नौकरी करते थे, और अंडर 14 तो किसी भी तरीके से अलाउड नहीं है, अगर पेरेंट्स की कोई फैमिली बिजनेस है, अगर उसको भी ये लोग रन करते हैं, तो इनको स्कूल के बाद वाला जो टाइम होता है, उसमें ये इस तरह का काम कर सकते हैं, तो इस तरह के जो बच्चे हैं, उनको अभी हम लोग मेडिकल एग्जामिनेशन करवाने के बाद, उनकी काउंसलिंग करेंगे, और साथ में जो चाइल्ड वेलफेर होम्स हैं, वहाँ पे हम उनको भेजेंगे, इसके साथ साथ उनका इडिटिफिकेशन करा जाएगा, कि उ एक बहुत ही सक्सेस्फुल आप्रेशन रहा है,